कि रियलाइस करने की जरुवत है कि जिस तरह रविदास टेंपल को डिमॉलिश करा गया या अंबेटकर की स्टाचू को गिराया गया यह एक हार है मनुवादी आइडियोलोजी की इंसान कब आमादा होता है चीजों को तोड़ पोड़ करने के तो यह आइडियोलोजिकल हाल हुई है तो उस पे गुस्सा है जो वो स्टाचूस को गिराकर निकाल करें हैं जो डालिट के खिलाफ डालिट के खिलाफ अट्रॉसिटीज बढ़ रही है 2016 की रिपोर्ट है National Crime Report Bureau की रिपोर्ट है 2016 की 66% राइज हुआ है डालिट के खिलाफ हेट क्राइज में तो सरकार किसे बात क्यों नहीं कर रही है और इस तरह क्यों डालिट को और दबाया जा रहा है क्या इस तरह अभी भी एक असार साल पीछे की जी रही है जो आज सब एक्वालिटी और फ्रिटम अफ एक्स्प्रेशन की बात महीं करना चाहती हूँ मैं इस मंज़्चे थू एक और बात हायलाइट करना चाहती हूँ कि प्रोफेसर हानी बाभू के घर में डेट करा गया और प्रोफेसर हानी बाभू के मैं बात इसने कर रही हूँ क्योंकि उन्होंने अपने आर्टिकल बात रादिकल उक्वालिटी की बात परी है और इस देश में एक्वालिटी की जरुवत है इस वक इस नेशन को, क्यों जरुवत है कि बफोर फ्रीडम एक्स्प्रेशन, बफोर लिबर्टी, वी निद एक्वालिटी और इस देश में एक्वालिटी कही न गहीं पीछे छोडी जा रही है, तो I from JNUSU and from fraternity movement stand in solidarity with the Green Army activists who have been arrested I stand in solidarity with Chandrasekhar Azad, उनको रिहा करा जाए और जो मंदिर थोड़ा गया है उसको फिर से बनाया जाए, उसका निर्मान शुरू किया जाए और वही बनाया जाए जहां पे वो तोड़ा गया है जिस तरह बापरी मस्जुद को तोड़ा गया, उसी तरह रविदास temple को भी तोड़ा गया तो we need to realize कि in Idols को, in places of importance to minorities को क्यों बार-बार तोड़ा जा रहा है, बार-बार attack किया जा रहा है इसने क्या जा रहा है कि थोड़ी सी भी जो voice of descent आती है उसको रोग दिया जाए, उसको curb कर दिया जाए, जहां शुरूआत में ही उसको from the very sapling ही उसको approve कर दिया जाए तो I stand in solidarity with Bheem Admi and Chandr Shekhar Azhar और जो statues तोड़े जा रहे हैं अमबेट करके this is not the first time, Karnataka में भी कही बार, UP में भी कही बार Ambedkar के statues तोड़े गए हैं तो I stand against these things and जो कुछ भी रहेगा हम उसके साथ लड़ेंगे, फासिवादी सरकार के खिलाफ लड़ेंगे, thank you so much